Hello, welcome to all of you. मैं Chetan Singh आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल edu arbor पर स्वागत करता हूं। ये इकाई फर्स्ट का ये दूसरा अध्याय आपका शुरू होता है। क्या हमारे चारों ओर उपस्थित पदार्थ शुद्ध हैं? क्या हमारे चारों ओर उपस्थित पदार्थ शुद्ध हैं? Is matter around us pure? तो देखिए, सबसे पहले थोड़ा सा हम लोग इंट्रोडक्शन लेते हैं कि जैसे हम चीनी या मिट्टी इसे किसी कागज़ पर साफ रख दें। अब हम चीनी के सभी कणों का आकार, रंग, आकृति अगर इन सब पर नज़र दें तो हम देखते हैं कि ये लगभग एक ही आकार का, एक ही रंग का, समान आकृति का ये है। परंतु मिट्टी के कणों में यदि हम देखें तो इसका रंग, आकृति ये भिन्न भिन्न है, क्योंकि इसमें कुछ घास के कण भी हो सकते हैं, कीड़े मकोड़े हो सकते हैं, इस तरह से अन्य तमाम चीज़ें होती हैं, लेकिन चीनी में एक ही प्रकार के कण होते हैं। तो अगर एक ही प्रकार के कण होते हैं तो उसको हम शुद्ध पदार्थ कहते हैं। एक ही प्रकार के अगर कण हैं तो वो शुद्ध पदार्थ होगा, प्योर सब्सटेंस होगा। जबकि मिट्टी जो है ये अशुद्ध पदार्थ या मिश्रण होगा। तो हम लोग यहीं से शुरू करते हैं कि शुद्ध पदार्थ क्या होता है। शुद्ध पदार्थ, शुद्ध पदार्थ के अंतर्गत हम तत्व, यौगिक, pure substance, element and compounds, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो देखते हैं कि शुद्ध पदार्थ क्या हैं। वे पदार्थ, वे पदार्थ जिनमें केवल एक ही प्रकार के कण उपस्थित होते हैं उन्हें शुद्ध पदार्थ कहते हैं। जिनमें एक ही प्रकार के कण उपस्थित होते हैं उन्हें शुद्ध पदार्थ कहते हैं। शुद्ध पदार्थ ये तत्व होते हैं और यौगिक पदार्थ होते हैं। तत्व तथा यौगिक जो पदार्थ हैं इन्हीं को हम शुद्ध पदार्थ कहते हैं। अब इनके उदाहरण क्या-क्या हो सकते हैं? जैसे तत्व है आपका सोना, चांदी, copper, mercury, sulphur, carbon, bromine, iodine, hydrogen, oxygen आदि ये सभी पदार्थ ये शुद्ध पदार्थ के उदाहरण हैं जो तत्व के रूप में हैं। और यौगिक देखते हैं, यौगिक क्या होते हैं?
यौगिक में आपका है नमक, चीनी, जल, calcium oxide, sulphuric acid, sulphuric अम्ल आदि। ये जो शुद्ध पदार्थ होते हैं, इन शुद्ध पदार्थ का गलनांक, क्वथनांक और संगठन ये निश्चित होता है। तो शुद्ध पदार्थ कौन से हुए? जो पदार्थ में एक ही प्रकार के कण जिन पदार्थों में उपस्थित होते हैं वे शुद्ध पदार्थ हुए, और शुद्ध पदार्थ तत्व और यौगिक इसमें, इसके रूप में ये पाए जाते हैं। अब ये अशुद्ध पदार्थ क्या हैं? अशुद्ध पदार्थ या मिश्रण, जिनको हम कहते हैं इम्प्योर सब्सटेंसेस या मिक्सचर, अशुद्ध पदार्थ। मिश्रण में दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थ एक साथ मिश्रित होते हैं। मिश्रण में क्या है? दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थ ये एक साथ ये मिश्रित होते हैं, इनको हम अशुद्ध पदार्थ कहते हैं। ये अशुद्ध पदार्थ के उदाहरण हमारे जैसे नमक का विलयन, चीनी, दूध, समुद्र का जल, खनिज, मिट्टी, पेय पदार्थ, शरबत, गुड़, पेट्रोलियम, आपका सीएनजी, एलपीजी, धुआं, गन पाउडर, ये जैसे बायोगैस, लकड़ी, चाय, कॉफ़ी, वायु आदि, ये सब जो है मिश्रण के उदाहरण हुए। अब ये हम देखते हैं कि जो दो या दो से अधिक पदार्थों का मिश्रण है, ये जो आपने नमक का विलयन, चीनी का विलयन, दूध, समुद्री जल, ये सब आपने देखा। इसके अलावा दो या दो से अधिक पदार्थों के मिश्रण के रूप में भी हम देखते हैं, जैसे मक्खन, पनीर, शैम्पू, साबुन, तेल, टूथपेस्ट, ये सब भी मिश्रण के उदाहरण हैं। मिश्रण जो है ये दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? एक समांगी मिश्रण होमोजीनियस और एक विषमांगी मिश्रण हेटेरोजीनियस। समांगी मिश्रण और असमांगी मिश्रण ये दो तरह के होते हैं। अब समांगी मिश्रण क्या है? समांगी मिश्रण देखते हैं। जिस मिश्रण के प्रत्येक भाग का संगठन एवं गुणधर्म समान होता है समांगी मिश्रण कहलाता है। सभी समांगी मिश्रण ये विलयन कहलाते हैं। सभी समांगी मिश्रण विलयन कहलाते हैं। अब जैसे इसका हम उदाहरण आपको दे रहे हैं, ये उदाहरण है आपका जल में चीनी का मिश्रण। जैसे हमने एक गिलास ये पानी ले लिया और इसमें हमने नमक डाल दिया या चीनी डाल दिया, चलिए चीनी डाल देते हैं। तो चीनी डालने पर क्या होता है, ये इस जल के कण में घुल जाता है और इसको हम शरबत कहते हैं या ऐसे कहते हैं कि ये जल और चीनी का क्या हो गया, विलयन हो गया। ये समांगी मिश्रण क्यों है? क्योंकि इसके प्रत्येक भाग का संगठन और गुणधर्म ये एक समान होता है। एक समान होने का मतलब कि अगर हम टेस्ट जैसे कर रहे हैं तो आप एक चम्मच निकाल के टेस्ट कर रहे हैं, दूसरा फिर चम्मच निकाल के टेस्ट कर रहे हैं, तो चीनी उसमें घुला हुआ है, आपको मीठा लगेगा। चीनी के कण कहीं दिखाई नहीं देंगे, समान रूप से उस पानी के अणुओं के बीच में वे मिल जाते हैं। इसी तरह से प्रदूषित वायु, प्रदूषण रहित वायु, मतलब वायु में जो धुआं वुआं के कण हैं ये सब अगर ना रहें, सिर्फ वायु का ही, वायु जो है ये ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इन गैसों का मिश्रण है, तो हम इसे कह सकते हैं ये आपका समांगी मिश्रण होगा। नमक का विलयन, कॉपर सल्फेट, समुद्र का जल, आपका अल्कोहल, जल का मिश्रण, पीतल, स्टील, कांसा, पेट्रोल और केरोसिन, ये सब भी समांगी मिश्रण के उदाहरण होते हैं। तो समांगी मिश्रण आपका ठोस का ठोस के रूप में भी हो सकता है, जैसे आपका स्टील हुआ, कांच हुआ, पीतल हुआ। द्रव का द्रव के रूप में भी हो सकता है, आपका पेट्रोल हुआ, केरोसिन हुआ, या जल का मिश्रण हुआ, अल्कोहल हुआ। द्रव का ठोस के रूप में भी हो सकता है, जैसे आपका समुद्री जल हुआ। ठोस का द्रव, ठोस और द्रव के रूप में हो सकता है, जैसे आपका कॉपर सल्फेट हुआ, नमक का विलयन हुआ, चीनी का घोल हुआ, है ना। इस तरह से ये आपके समांगी मिश्रण के उदाहरण हैं। फिर हम देखते हैं विषमांगी मिश्रण। विषमांगी मिश्रण क्या होते हैं? जिस मिश्रण के प्रत्येक भाग का संघटन और गुणधर्म ये समान नहीं होते हैं उसे विषमांगी मिश्रण कहते हैं। अगर मिश्रण के प्रत्येक भाग का संघटन और गुणधर्म ये समान नहीं है तो उसको हम विषमांगी मिश्रण कहते हैं। जैसे पानी में आप चाक को घोल दीजिए तो चाक दूधिया हो जाता है, आपका घोल दूधिया हो जाएगा। लेकिन अगर आप कुछ देर के लिए छोड़ दीजिए अगर उस घोल को कुछ देर के लिए रख दीजिए तो चाक के कण नीचे बैठ जाते हैं और आपका पानी ये निथर जाता है। तो ऐसे मिश्रण को हम विषमांगी मिश्रण कहते हैं। लेकिन शरबत या चीनी नमक का घोल, चीनी पानी का घोल, नमक पानी का घोल, उसको आप बहुत देर तक रख भी दीजिए तभी वो नीचे नहीं बैठते हैं, चीनी के कण नीचे नहीं बैठते हैं, तो वो समांगी होंगे और ये विषमांगी होगा। ऐसे अगला उदाहरण के रूप में है आपका पेट्रोल और जल, रेत और पानी, तेल तथा पानी, रेत तथा सीमेंट, चावल तथा गेहूं एक साथ मिला दीजिए आप, गन पाउडर, दूध, इंक, रुधिर, गंदा पानी, मक्खन, पनीर, कोहरा, शेविंग क्रीम, टूथपेस्ट, स्टार्च, विलयन, प्रदूषित वायु। अगर प्रदूषित वायु है तो वो विषमांगी मिश्रण होगा, उसमें धुआं आदि के कण होंगे, और अगर प्रदूषण रहित वायु है तो वो समांगी मिश्रण कहलाएगा। सभी निलंबन तथा कोलाइड मिश्रण ये विषमांगी मिश्रण होते हैं। सभी निलंबन और कोलाइड मिश्रण ये कैसे मिश्रण होते हैं? ये विषमांगी मिश्रण होते हैं। ये देखते हैं कि जो पदार्थ हैं जो भी हम लोगों ने पढ़ा, इसे हम एक साथ कर दे रहे हैं कि पदार्थ, जैसे ये पदार्थ है आपका, इस पदार्थ को हम दो भागों में बांटते हैं, एक शुद्ध पदार्थ और एक आपका मिश्रण हो गया। शुद्ध पदार्थ ये पुनः दो भागों में है, आपका तत्व है और आपका यौगिक है। हम आपको उदाहरण सहित इसको बताएं। ऐसे ही मिश्रण, ये इसको दो भागों में हम बांट सकते हैं, एक समांगी मिश्रण और एक विषमांगी मिश्रण। अब समांगी तथा विषमांगी मिश्रणों में अंतर क्या होता है, ये समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण में अंतर क्या होता है। तो जैसे मान लेते हैं कि ये समांगी मिश्रण को इंडिकेट कर रहा है और ये पॉइंट विषमांगी मिश्रण को इंडिकेट कर रहा है। तो इसमें जैसे एक पॉइंट हमने लिए कि अवयव के संगठन तथा गुणधर्म। तो अवयवों का अगर संगठन और गुणधर्म देखा जाए, जैसा कि परिभाषा के रूप में हम लोगों ने लिया, अगर समान रहता है तो वो समांगी मिश्रण कहलाता है, और अगर भिन्न भिन्न असमान रहता है या समान नहीं रहता है तो वो विषमांगी कहलाता है। इसको आप लोग ऐसे एक लाइन खींच करके इधर समांगी मिश्रण, समांगी और इधर विषमांगी, ऐसे करके आप लिखिएगा विषमांगी। इसमें जैसे पहला पॉइंट आप लिखिएगा समांगी में कि अवयव के संगठन तथा गुणधर्म समान होते हैं, यहाँ लिखिएगा। ऐसे इधर लिखिएगा अवयव के संगठन तथा गुणधर्म समान नहीं होते हैं। ऐसे यहाँ लिखिएगा नंबर दो करके उपस्थित अवयवों को पृथक रूप से नहीं देखा जा सकता है, जैसे चीनी और पानी का घोल, इसमें चीनी और पानी को अलग-अलग नहीं देखा जा सकता है और इसमें उपस्थित अवयवों को ये पृथक पृथक रूप से देखा जा सकता है और दोनों ही के कुछ उदाहरण दे दीजिए। तो इस तरह से हम समांगी और विषमांगी मिश्रण को अंतर के रूप में इस तरह से देख सकते हैं। अब देखते हैं विलयन क्या होता है। विलयन अभी हम लोगों ने पढ़ा कि दो या दो से अधिक अगर पदार्थ हैं और उनका समांगी मिश्रण हम लोग बनाते हैं या विषमांगी मिश्रण बनाते हैं, तो अगर दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण लिया जाता है तो वो विलयन कहलाता है, सलूशन कहलाता है। जैसे चीनी और पानी का विलयन, चीनी और पानी में क्या है कि पानी में चीनी घुल जाता है और विलयन तैयार होता है। जैसे जो घोलता है उसको हम कहते हैं विलायक, या जिसमें कोई पदार्थ घुलता है वो विलायक कहलाता है, और जो घुलता है उसको हम सल्यूट कहते हैं, विलेय कहते हैं, और दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं, ये विलयन बनाते हैं। अब जैसे हमने आपको बताया कि चीनी और पानी का विलयन, ऐसे नमक और पानी का विलयन, नींबू और पानी का विलयन, सिरका, मिश्र धातुएँ, पीतल, वायु, कॉपर सल्फेट आदि का, कॉपर सल्फेट का विलयन आदि, ये सब विलयन के उदाहरण हैं। अब ये जो विलेय और विलायक मिल करके विलयन बना रहा है, ये विलयन जो है ये द्रव रूप में, गैस रूप में या ठोस रूप में हो सकता है। इसलिए इसको हम लोग तीन भागों में बांटते हैं। जैसे पहला है हमारा द्रव विलयन। द्रव विलयन का मतलब हुआ कि इसमें जो विलेय होगा वो ठोस, द्रव या गैस हो सकता है, लेकिन जो विलायक होगा जिसमें घुलेगा वो द्रव होगा। द्रव में ठोस भी घुल सकता है, द्रव में द्रव भी घुल सकता है, द्रव में गैस भी घुल सकता है, और जो इसका भौतिक अवस्था होगा वो द्रव होगा। इसका उदाहरण जैसे हमारा सोडा वाटर है। सोडा वाटर का मतलब जैसे पानी में सोडा ये ठोस के रूप में ये भी घुल सकता है और उसमें गैस के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड भी घुला होता है। ये सोडा वाटर का उदाहरण है। ऐसे गैसीय विलयन, गैसीय विलयन का मतलब हुआ कि इसमें विलायक भी गैस होता है और विलेय भी गैस होता है, और जो भौतिक अवस्था होगी यह भी गैस होगा। तो जैसे वायु, अब वायु में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होता है। अब मान लीजिए कि नाइट्रोजन विलायक हो गया तो इसमें आपके ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और इस तरह से गैसें, जलवाष्प ये घुले हुए हैं। तो गैस का गैस में ये विलयन बना, विलेय भी यहाँ गैस है और विलायक भी यहाँ गैस ही है। अब देखिए एक महत्वपूर्ण पॉइंट, जैसे अभी हमने कहा कि नाइट्रोजन को हम विलायक ले ले रहे हैं तो कहा जाता है कि नाइट्रोजन को वायु का विलायक कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि वायु में दूसरी गैसें बहुत कम मात्रा में होती हैं और सबसे ज़्यादा मात्रा में आपका नाइट्रोजन ही है। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि नाइट्रोजन में सारी गैसें ये समांग रूप से घुली हुई हैं, मतलब गैस का गैस में विलयन बना हुआ है। तीसरा है हमारा ठोस विलयन। ठोस का ठोस में विलयन, मतलब विलायक भी यहाँ ठोस होगा और विलेय भी ठोस होगा, और इस तरह से जो भौतिक अवस्था होगी वो भी ठोस होगी। तो मिश्र धातुएँ इस तरह से बनाई जाती हैं, जैसे आपका उदाहरण पीतल है। पीतल में जो है ये जस्ता होता है और कॉपर होता है, लगभग 30% आपका जस्ता और 70% कॉपर, ये मिल करके पीतल मिश्र धातु बनाते हैं। तो आपका विलायक हो गया कॉपर और जिंक हो, जिंक उसमें घुला हुआ है समझ लीजिए, तो ये भी ठोस रूप में है, ये विलेय हो गया। तो इस तरह से ठोस विलयन के रूप में इसको हम देख सकते हैं। फिर आगे हम लोग देखते हैं विलयन को मिश्रण मानते हैं। विलयन को हम मिश्रण क्यों मानते हैं, इसको देखिए। विलयन को मिश्रण मानते हैं क्योंकि, क्यों मानते हैं, इसमें पहला पॉइंट, विलयन के अवयवों को भौतिक विधियों द्वारा अलग-अलग किया जा सकता है। इसको हम विलयन को मिश्रण क्यों मानते हैं? हम भौतिक विधियों द्वारा इसके अवयवों को अलग-अलग कर सकते हैं। जैसे चीनी और पानी से जो शरबत बना, अगर हम उसको भौतिक विधि गर्म कर दें तो पानी उड़ जाएगा, चीनी बच जाएगा। तो इस तरह से हम पानी और चीनी को अलग कर सकते हैं। तो जहाँ अलग किया जा सकता है वो मिश्रण है। दूसरा है, विलयनों का निश्चित क्वथनांक नहीं होता। जो विलयन होते हैं इनका क्वथनांक निश्चित नहीं होता है, ये विलेय की कितनी मात्रा घुली हुई है इस पर भी निर्भर करता है। तीसरा है, विलयन अपने अवयवों के गुणधर्मों को दर्शाता है। विलयन क्या होता है? अपने अवयवों के गुणधर्मों को दर्शाता है कि उसमें कौन-कौन से अवयव हैं। जैसे आपको सलूशन घोल के दे दिया गया, नमक का सलूशन भी और चीनी का सलूशन, तो आप चख करके ये बता सकते हैं कि किसमें नमक है और किसमें चीनी है। तो इस तरह से वो अपने गुणधर्म को प्रकट करता है।
अवयवों के गुणधर्मों को, इसमें क्या चीज़ मिला हुआ है। विलयन का संगठन परिवर्तित हो सकता है। विलयन का संगठन परिवर्तित हो सकता है, इसका मतलब कि जैसे एक निश्चित मात्रा पानी में चीनी की ज़्यादा मात्रा भी हो सकती है और कम मात्रा भी हो सकती है, ये विलयन को ही प्रदर्शित करेगा, लेकिन मात्राएँ इसकी अलग-अलग होती हैं, इसका मतलब संगठन इसका परिवर्तित हो सकता है। ये हम लोग जान ही चुके हैं कि विलायक क्या होता है। तो विलायक क्या होता है कि विलयन का वह भाग जिसमें अन्य अवयव घुले हों, विलयन का वह भाग जिसमें अन्य अवयव घुले हों, ये विलायक कहलाता है। जैसे शरबत में पानी और चीनी ये दोनों एक साथ रहते हैं, तो पानी यहाँ विलायक होगा और चीनी यहाँ क्या होगा, ये विलेय होगा। विलेय क्या होगा, विलयन का वह अवयव जो विलायक में खुला होता है, विलायक विलायक में जो घुला होता है उसको हम कहते हैं विलेय, जैसे आपका चीनी। विलयन में इंपॉर्टेंट लाइन होगी आपकी, विलयन में विलेय अपनी भौतिक अवस्था को खो देता है जबकि विलायक अपनी भौतिक अवस्था को बनाए रखता है। जैसे पानी और चीनी का जो विलयन तैयार हुआ उसमें विलेय आपका क्या है, चीनी। विलेय आपका क्या है, चीनी। चीनी अपनी भौतिक अवस्था को खो देता है, भौतिक अवस्था इसका ठोस है, ये अपनी भौतिक अवस्था खो देता है। और पानी, पानी जो विलायक है मतलब द्रव अवस्था में है, ये अपनी भौतिक अवस्था को बनाए रखता है, इसीलिए जो विलयन तैयार होता है ये द्रव अवस्था में रहता है। विलयन की विशेषताएं क्या हैं? विलयन की विशेषताओं को जानते हैं। जो समांगी मिश्रण आपका बना, तो पहला ही हम पॉइंट यही लेते हैं कि विलयन समांगी मिश्रण होता है। दूसरा ये हुआ कि विलयन में प्रकाश का मार्ग ये दिखाई नहीं देता, क्योंकि विलयन के कण इतने छोटे होते हैं कि ये गुजर रही प्रकाश की किरणों को नहीं फैलाते। बहुत छोटे होते हैं ये और गुजर रहे प्रकाश की किरणों को ये फैला नहीं सकते, स्कैटर्ड नहीं कर सकते। विलयन को छान कर विलेय और विलायक को हम अलग नहीं कर सकते। चौथा पॉइंट, विलयन के कणों को नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता। विलयन के कणों को नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता। और पांचवा है हमारा, विलयन अस्थाई होते हैं, इन्हें काफ़ी देर तक रखने पर भी विलेय के कण ये नीचे नहीं बैठते, अर्थात विलायक से अलग नहीं होते, जबकि मिश्रण में, सामान्य मिश्रणों में ये हो जाता है। और विलयन जो है ये अस्थाई होते हैं, ये बहुत देर तक ऐसे ही बने रहते हैं।
विलयन की सांद्रता, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन क्या होता है। जैसे अभी हम लोगों ने ये पढ़ा कि विलायक में विलेय की कम मात्रा भी डाली जा सकती है, विलायक में विलायक में विलेय की ज़्यादा मात्रा भी डाली जा सकती है। तो जब किसी विलयन में विलेय की कम मात्रा होती है तो उसे हम तनु विलयन कहते हैं, डाइल्यूट सॉल्यूशन कहते हैं। और जब किसी विलयन में विलेय की अधिक मात्रा घुली होती है तब हम उसको सांद्र विलयन या कंसंट्रेट सॉल्यूशन कहते हैं। जब कम विलेय की मात्रा होगी तो उसको हम डाइल्यूट सॉल्यूशन कहते हैं, डाइल्यूट सॉल्यूशन। और जब ज़्यादा मात्रा घुली होती है तो उसको हम कंसंट्रेट सॉल्यूशन कहते हैं। इसको जानने के लिए हम तीन प्रोसेस का प्रयोग करते हैं या तीन पॉइंट का प्रयोग करते हैं या तीन सूत्र का प्रयोग करते हैं। ये है हमारा जैसे द्रव्यमान प्रतिशतता, इसको हम W बाई डब्ल्यू कहते हैं। द्रव्यमान प्रतिशतता ये W बाई डब्ल्यू है। क्या है मतलब? वेट बाई वेट, मतलब विलेय का भी मात्रा द्रव्यमान में और विलयन की भी मात्रा द्रव्यमान में। 100 ग्राम विलयन में उपस्थित किसी विलेय पदार्थ की ग्राम में संख्या उसकी द्रव्यमान प्रतिशतता कहलाती है। इसके लिए हम सूत्र का प्रयोग करते हैं, द्रव्यमान प्रतिशत बराबर विलेय का द्रव्यमान और बटा विलयन का द्रव्यमान। ये हमेशा याद रखना है, नीचे हर में ये विलयन की मात्रा रहेगी तो विलयन का द्रव्यमान रहेगा इंटू हंड्रेड। ऐसे दूसरा है हमारा द्रव्यमान आयतन। द्रव्यमान आयतन मतलब W बाई we, विलेय का द्रव्यमान लेना है और विलयन का आयतन लेना है। इसके पदों में सांद्रता आपको बताना है। तो किसी विलयन के 100 मिलीलीटर में घुले हुए विलेय पदार्थ की ग्राम में मात्रा, उसकी सांद्रता ये द्रव्यमान आयतन के पदों में हम व्यक्त करते हैं। क्या अभिप्राय हुआ कि V ये 100 मिलीलीटर विलयन का आयतन जो है ये 100 मिलीलीटर में कितने विलेय पदार्थ घुले हुए हैं, विलेय पदार्थ की ग्राम में जो मात्रा होगी ये आपका W बाई we के पदों में कंसंट्रेशन होगा। और इसके लिए हम सूत्र लिखते हैं द्रव्यमान बटा आयतन W बाई we, ये प्रतिशतता होगी, विलेय का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान गुणे 100। तीसरा ही पॉइंट हम लोगों का होगा, ये देखिए तीसरा है हम लोगों का पॉइंट, ये तीसरा पॉइंट है, ये देखिए, आयतन बटा आयतन मतलब V by V, V by V के पदों में आयतन बटा आयतन, इसमें विलेय का भी आयतन लिया जाएगा और विलयन का भी आयतन लिया जाएगा। जैसे द्रव का द्रव में अगर सोल्यूशन बनता है उसके लिए हम इसी का प्रयोग करते हैं। किसी विलयन के 100 मिलीलीटर 100 एम एल में उपस्थित विलेय का मिलीलीटर में आयतन, उसकी सांद्रता, ये आयतन आयतन के पदों में व्यक्त किया जाता है। इसकी प्रतिशतता को हम लिख सकते हैं विलेय का आयतन बटा विलयन का आयतन और गुणे 100। इन तीनों सूत्रों पर आधारित हम आपको कुछ न्यूमेरिकल बता रहे हैं। ये न्यूमेरिकल भी बहुत आसान से हैं। जैसे आपका ये पहला न्यूमेरिकल है, ये पहला है न्यूमेरिकल, तीन दशमलव पाँच ग्राम चीनी को, तो चीनी क्या है, ये आपका विलेय पदार्थ है। विलेय पदार्थ की मात्रा कितनी हो गई, तीन दशमलव पाँच ग्राम, ऐसे लिख लेते हैं। विलेय पदार्थ का द्रव्यमान ये आपका चीनी है यहाँ, ये तीन दशमलव पाँच ग्राम हो गया। छियालीस दशमलव पाँच ग्राम जल में घोलकर, तो ये आपका विलायक हो गया। विलायक कितना हो गया, छियालीस दशमलव पाँच ग्राम। अब एक विलयन ये बनाया गया, इस विलयन की सांद्रता द्रव्यमान प्रतिशत में ज्ञात करना है। द्रव्यमान प्रतिशत का मतलब हुआ कि दोनों का द्रव्यमान लिया जाएगा, यम बाई एम, यम कहिए या डब्लू बाई डब्लू कहिए। आपने डब्लू बाई डब्लू लिखा है, डब्लू बाई डब्लू के पदों में आपको चाहिए। तो सबसे पहले विलयन बना लीजिए, तो विलयन का द्रव्यमान कितना हो गया, इन दोनों द्रव्यमानों को जोड़ दीजिए, ये हो गया आपका पचास ग्राम। सूत्र लगा दीजिए, विलेय का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान गुणे सौ। विलेय का द्रव्यमान आपका तीन दशमलव पाँच हो गया और जो आपने विलयन का द्रव्यमान ये निकाला ये बटा पचास हो गया गुणे सौ हो गया, ये आपका सात प्रतिशत आ गया। दूसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं, ये दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न है कॉपर सल्फेट का 250 ग्राम विलयन बनाने के लिए, तो विलयन की मात्रा यहाँ दी गई 250 ग्राम, कितने मात्रा में कॉपर सल्फेट की आवश्यकता होगी? कॉपर सल्फेट का द्रव्यमान ज्ञात करना है, जबकि विलयन का द्रव्यमान ये पाँच प्रतिशत है, विलयन का द्रव्यमान आपका पाँच प्रतिशत ये दिया गया है।
तो सूत्र आपका क्या है? विलयन का द्रव्यमान बटा बराबर प्रतिशत बराबर विलेय का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान गुणे सौ। ये आपका विलयन का द्रव्यमान दिया गया है पाँच प्रतिशत, ये पाँच प्रतिशत आपको दिया गया है। विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान हमें ज्ञात करना है, कितनी मात्रा में कॉपर सल्फेट की आवश्यकता होगी। इसका मतलब विलेय का द्रव्यमान आपको ज्ञात करना है। कॉपर सल्फेट का 250 ग्राम विलयन बनाने के लिए तो बटा 250 ग्राम विलयन का ये द्रव्यमान हो गया और गुणे 100। तो इस तरह से विलेय का द्रव्यमान हम निकाल लेंगे, कितना आएगा? 12.5 ग्राम। इसी क्रम में तीसरा देखते हैं, ये तीसरा होगा हम लोगों का। तीसरा है 1000 ग्राम विलयन बनाने के लिए आवश्यक जल के मात्रा की गणना कीजिए। तो जल के मात्रा की गणना कीजिए मतलब हमें विलायक का मान ज्ञात करना है और विलयन का जो द्रव्यमान प्रतिशत है वो 10% है। सूत्र लगा देते हैं, विलयन का द्रव्यमान प्रतिशत बराबर विलेय का द्रव्यमान बटा विलयन का द्रव्यमान और गुणे 100। तो यहाँ ये 10% आपको दिया गया है, विलेय का द्रव्यमान बटा एक हज़ार, एक हज़ार ग्राम विलयन बनाना है तो बटा एक हज़ार हमने लिख दिया, इंटू हंड्रेड लिख दिया। तो इस तरह से विलयन का द्रव्यमान ये आ गया आपका 100 ग्राम, विलेय सॉरी विलेय का द्रव्यमान आ गया 100 ग्राम। विलयन का द्रव्यमान बराबर क्या होगा? विलेय का द्रव्यमान और प्लस विलायक का द्रव्यमान। हमें विलायक का कितने जल की आवश्यकता है, मतलब हमको विलायक का द्रव्यमान ज्ञात करना है, तो विलायक का द्रव्यमान बराबर विलयन के द्रव्यमान में से विलेय का द्रव्यमान घटा देते हैं, 1000 में से 100 घटा देते हैं, यह आएगा आपका 900 ग्राम। चौथा देखते हैं हम लोगों का, ये चौथा सवाल होगा। 5 ग्राम ग्लूकोज को 200 मिलीलीटर जल में घोलकर, अब देखिए यहाँ आपका ग्राम मतलब डब्लू हो गया और ये 200 मिलीलीटर जल में तो डब्लू बाई वी के फार्म में हो गया, वेट पर वॉल्यूम इस फार्म में हो गया। तो जल में घोलकर ये विलयन बनाया गया और विलयन की द्रव्यमान बटा आयतन डब्लू बाई वी की प्रतिशतता ज्ञात कीजिए। तो इसका सूत्र लगाते हैं, ये प्रतिशतता आपकी क्या हो गई, द्रव्यमान बटा आयतन प्रतिशतता, विलेय का द्रव्यमान बटा विलायक का आयतन गुणे सौ। तो विलेय का द्रव्यमान आपका ये पाँच ग्राम, पाँच ग्राम ग्लूकोज हो गया और 200 मिलीलीटर जल में घोला गया है तो ये 200 बटा 200 मिलीलीटर हो गया। मिलीलीटर में ही इसका मान होना चाहिए और इंटू हंड्रेड तो ये आ गया आपका दो दशमलव पाँच प्रतिशत। ऐसे पांचवा हम देखते हैं, कॉपर सल्फेट विलयन की सांद्रता डब्ल्यू बाई वी ये चार प्रतिशत है। यदि इसमें विलेय की मात्रा आठ ग्राम है तो विलयन का आयतन ज्ञात कीजिए। अब इसमें आप देखिए ये चार प्रतिशत आपको दिया गया है तो सूत्र हम लगा देते हैं डब्ल्यू बाई वी ये प्रतिशत बराबर क्या हो गया, विलेय का द्रव्यमान और बटा विलयन का द्रव्यमान और गुणे हंड्रेड। ये वैल्यू आपको दी गई है चार प्रतिशत, तो हमने चार लिख दिया। और विलेय का द्रव्यमान ये आठ ग्राम दिया गया, आठ लिख दिया, आठ गुणे हंड्रेड और बटा विलयन का द्रव्यमान, ये यहाँ हंड्रेड है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से हम विलयन का द्रव्य, विलयन का आयतन निकाल लेते हैं। विलयन का आयतन बराबर क्या हो गया, आठ गुणे सौ बटा चार, ये कितना हो गया आपका दो सौ मिलीलीटर। तो दो सौ मिलीलीटर आपको किसकी आवश्यकता होगी, विलयन का दो सौ मिलीलीटर जल में घोलकर विलयन बनाया जाता है। विलयन के द्रव्यमान प्रतिशतता नहीं, ये वाला है। तो विलयन का आयतन ज्ञात किया, हाँ विलयन का आयतन ज्ञात करना था, तो ये विलयन का आयतन कितना हो गया, 200 मिलीलीटर। विलयन का आयतन आपका 200 मिलीलीटर हो गया। ऐसे छठा देखते हैं, 50 मिलीलीटर एथेनॉल को 150 मिलीलीटर जल में घोला गया। अब यहाँ हम देखते हैं ये भी मिलीलीटर, ये भी मिलीलीटर, मतलब we by we के फॉर्म में है ये, है ना, वॉल्यूम पर वॉल्यूम। ये विलयन बनाया गया, विलयन में एथेनॉल की आयतन प्रतिशतता ज्ञात की, इसको आयतन प्रतिशतता हम कहते हैं। तो 50 मिलीलीटर ये विलेय हो गया, 150 मिलीलीटर ये आपका विलायक हो गया। तो आपका विलयन कितना तैयार हुआ, दोनों को जोड़ दीजिए, 200 मिलीलीटर ये विलयन आपका तैयार हुआ। आयतन प्रतिशतता, विलेय का आयतन बटा विलायक का आयतन, दोनों एक ही मात्रक में हो, आपके मिलीलीटर में हो, तो मिलीलीटर में इसका मान 50 है, इसका मान 200 है, गुणे 100 हो गया, इस तरह से ये 25% हो गया। ऐसे हम फिर अगला सवाल देखते हैं। यह है हमारा सातवां। सातवां है पाँच मिलीलीटर एथेनॉल, पंद्रह मिलीलीटर एथेनॉल तथा बीस मिलीलीटर एसीटोन को 50 मिलीलीटर जल के साथ मिलाकर एक विलयन तैयार किया गया। इसमें जो विलयन तैयार किया जा रहा है इसमें मेथेनॉल का, एथेनॉल का और एसीटोन का, और विलायक इसमें क्या है, 50 मिलीलीटर ये जल है, ये बनाया जा रहा है।
तो सांद्रता आयतन प्रतिशतता आपको ज्ञात करना है प्रत्येक विलेय का, सबका अलग अलग आपको ये ज्ञात करना है। तो मिथेनॉल देख लेते हैं, मिथेनॉल का आयतन पाँच मिलीलीटर, एथेनॉल का आयतन पंद्रह मिलीलीटर, एसीटोन का आयतन बीस मिलीलीटर और जल का आयतन ये हो गया पचास मिलीलीटर। सबको मिला दिया गया। अब आपका विलयन तैयार हो गया, ये विलयन आपका। तो पाँच, पंद्रह, बीस और पचास सबको आप जोड़ दीजिए, कुल नब्बे मिलीलीटर आपका तैयार हुआ। अब मेथेनॉल का आपको आयतन प्रतिशत ज्ञात करना है तो मेथेनॉल का कितना एमएल है और बटा पूरा विलयन का आयतन ये नब्बे एमएल है और गुणे सौ, इस तरह से इसका परसेंटेज निकाल लेंगे। एथेनॉल का पंद्रह मिलीलीटर तो पंद्रह बटा नब्बे गुणे सौ ये निकल जाएगा आपका। और ऐसे एसीटोन का है तो एसीटोन का आपका बीस मिलीलीटर है तो एसीटोन निकालेंगे तो बीस बटा नब्बे गुणे सौ ये आपका बाईस दशमलव दो दो प्रतिशत ये आपका आ जाएगा। तो इस तरह से अलग अलग सबका हम निकाल सकते हैं। ऐसे ही आठवां है हमारा, आठवां प्रश्न है, किसी द्रव के 150 मिलीलीटर को अन्य द्रव के 1.5 लीटर में घोल बनाया जाता है, इस विलयन में विलेय का आयतन प्रतिशत ज्ञात कीजिए। यहाँ ध्यान देने की बात है, विलेय का आयतन हो गया 150 मिलीलीटर और विलायक कितना है, 1.5 लीटर है, तो इसको हम 1000 से गुणा कर दें, ये मिलीलीटर में बदल दें, 1500 मिलीलीटर हो गया। कुल आयतन कितना हो गया, मतलब विलयन कितना तैयार हुआ, 150 ये विलेय है और 1500 ये विलायक है, आपका 1650 मिलीलीटर ये विलयन तैयार हुआ। और इस तरह से विलेय का आयतन जो प्रतिशत होगा, विलेय की मात्रा मिलीलीटर में और बटा विलायक, सॉरी विलयन की मात्रा मिलीलीटर में और गुणे हंड्रेड, तो 150 गुणे सौ बटा एक हज़ार छः सौ पचास, और इस तरह से आपका ये नौ दशमलव शून्य नौ प्रतिशत आएगा। अब इनको आप अपने नोट्स में बना लीजिए। ये दूसरा चैप्टर आपका शुरू हुआ है और नोट्स बना करके ये जो आपने अभी सवाल पढ़ा है, इस सवाल पर आप अभ्यास कर लीजिए। ये अभ्यास में हम आपको ये सवाल दे दे रहे हैं। ये आपके सवाल नंबर एक ये हुआ, ऐसे सवाल नंबर ये दो हुआ, इसे आप नोट कर सकते हैं। सवाल नंबर तीन हुआ, ये चार हुआ, ये पाँच हुआ, और इसी तरह से ये अन्य सवाल भी हैं हमारे। पाँच के बाद ये हमारे छः हुआ, ये सात, ये आठ और ये नौ। तो ये नौ सवाल आप लोगों को ये करना है और इसका नोट्स बनाना है। ये आप सवाल करके और इसको हमें दिखाएं। धन्यवाद।